बच्चों को क्या-क्या आहार देना चाहिए ये मा की पहले जिम्मेदारी होती है और वही आहार बच्चों के उपर सूर भी करता है जो ना केवर उनको खाने में अच्छा भी लगे बलकि उनके शरीर को भी पोशन दे सके तो आये चानते हैं मेरी आज की इस वीडियो के द्वारा के आप बच्चों को यानि की नन्हे शिश्वों के लिए कौन-कौन से सूपर फूट्स को इस्तिमाद कर सकती है टिप नमबर बन है दही चावत चोटे बच्चों के लिए सर्व शेष्ट आहार यानि की सबसे अच्छे खाने के अंदर दही चावत सबसे अच्छे माने जाते हैं दही के अंदर प्रोटीन की मातरा ज्यादा होती है क्योंकि एक दूद का ही एक सबस्टिटूट है और इसके अंदर जब भी चावत मिलाए जाते हैं तो ये बच्चों के लिए डैजेस्ट करने में काफी असान हो जाता है इसलिए अगर आपके बच्चे छोटे हैं और धीरे धीरे खाना सीख रहे हैं तो आप अपने बच्चों को दही चावत खिला सकते हैं टिप नमबर टू है घी की रोटी जी हाँ जब भी आप अपने बच्चों को रोटी दे तो उसके उपर घी लगाना बिलकुल न भुलें क्योंकि घी की रोटी बच्चों की शरी को अंदर से पोशित करती है टिप नमबर टू है वेजटेबल कडी यानि की सबजियों से बना हुआ शोरबा अपने बच्चों को सबजियों से बना हुआ शोरबा जरूर दीजे क्योंकि इसके अंदर नुट्रिशिन वैल्यू क्याफी ज्यादा होती है टिप नमबर फोर है खिचडी छोटे बच्चों के लिए खिचडी जरूर बनाईए इसके अंदर खूब सारी वेजटेबल्स यानि की सबजियां डालिए अलग अलग प्रकार की डाले डालिए और जब भी खिचडी तयार हो जाए तो इसके अंदर या तो दही या फिर घी डाल कर अपने बच्चों को हिलाइए ऐसा करने से बच्चों के शरीर की ताकत बढ़ती है सो दोस्तों यह कुछ ऐसे सर्वशेष्ट आहार जो बच्चों के लिए काफी अच्छे हैं इस वीडियो को देखिए और अपने व्यूस को हमारे साथ शेयर करिए मेरी ब्यूटी और हैसे रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइप शेयर और सब्सक्राइब कीजिए